नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel divya astro में और मैं हूं आप सभी के बीच दिव्या। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी से बात करने वाली हूं Pitra Paksha में आप ऐसा क्या करें जिससे आपके Pitra आप पर प्रसन्न हो और आपके जीवन में जो भी समस्याएं चली आ रही हैं वो समस्याएं समाप्त हो जाए। देखिए, Pitra Paksha ओं में यदि आप अपने पितरों को प्रसन्न करते हैं तो आप यकीन मानिए कि आपके साथ यदि किसी भी प्रकार की कोई आर्थिक समस्या चल रही है, पारिवारिक समस्या चल रही है या मानसिक समस्या या फिर कोई भी स्वास्थ्य समस्या चल रही है तो इन सभी समस्याओं से आपको निजात मिलती है। अगर आपके Pitra आपसे प्रसन्न हैं तो आपके जीवन से समस्याओं का अंत हो जाता है। Pitra Paksha में हम हमारे पितरों के निमित्त कई दान पुण्य करते हैं जिनसे हमारे Pitra हमसे प्रसन्न रहें, वह हमें शुभ आशीर्वाद प्रदान करें। श्राद्ध के दौरान हम हर वह काम करते हैं जिससे हमारे पितरों को शांति मिले। इन्हीं श्राद्ध पक्ष के दिनों में आपको सिर्फ और सिर्फ दो काम करने हैं जिससे आपके Pitra आपको शुभ फल देंगे। सिर्फ दो काम करने हैं और बहुत ही छोटे छोटे काम हैं, ज़्यादा बड़े काम नहीं है, ना ही ज़्यादा कोई टेंशन वाला काम है, कोई टेंशन वाला उपाय भी नहीं है, ना ज़्यादा खर्चे वाले उपाय हैं। आपको यह दो काम ज़रूर करने हैं Pitra Paksha के दौरान। इसके लिए पहला काम तो आप ये करें कि जिस तिथि को भी आप अपने Pitra का श्राद्ध करते हैं उस दिन, या अगर आप उस दिन नहीं कर पाते हैं अपने पितरों का श्राद्ध, तो अमावस्या के दिन आप ब्राह्मण के जोड़े को, ब्राह्मण और ब्राह्मणी के जोड़े को आप भोजन करवाएं। भोजन करवाने के बाद आप उन्हें वस्त्र दान अवश्य करें। वस्त्रों का दान करना है, आप अपने सामर्थ्य के अनुसार उनके लिए वस्त्र लेकर आए और उन्हें वस्त्र दान करें। कोशिश कीजिएगा कि आप अपने पितरों का पसंदीदा भोजन बनाएं, लेकिन भोजन बनाने के भी कुछ नियम हैं, उन नियमों का ध्यान रखिएगा। जो नियम है वो मैं पहले अपने वीडियो में अपलोड कर चुकी हूँ, आप जाकर के वो वीडियो मेरे प्लेलिस्ट में चेक करके देख सकते हैं। ऐसा करने से आपके जीवन में जो भी अचानक आने वाली समस्याएं होती हैं वह खत्म हो जाएगी, चाहे वह समस्या किसी भी प्रकार की हो। जैसा कि मैंने बताया, चाहे आर्थिक, मानसिक, शारीरिक, पारिवारिक या स्वास्थ्य संबंधी कैसी भी समस्या हो, समाप्त हो जाएगी। अब दूसरा और मुख्य काम जो आपको करना है, जिससे आपको आपके जीवन में बहुत ही मान सम्मान मिलेगा, आपके घर में पैसों का आगमन आएगा, पैसों का ठहराव रहेगा, बेवजह खर्चे बंद हो जाएंगे। करना क्या है, आपको अपने वहीं पितरों की तिथि वाले दिन या फिर अमावस्या वाले दिन शाम के वक्त दक्षिण दिशा में आपको एक चौमुखी घी का दिया जलाना है और उस घी के दिए में आपको थोड़े से काले तिल डाल देने हैं।
ऐसा करने से हम हमारे पितरों को एक दिशा दिखाते हैं और जब आप अपने पितरों को दिशा दिखाते हैं तो आप यकीन मानिए ऐसा कर लेने से आपके Pitra आपको सुख, समृद्धि और वंश वृद्धि का वरदान देते हैं। आपके जीवन से सभी समस्याओं का अंत हो जाता है। आप एक सुखी जीवन जीने लग जाते हैं। ऐसा आप ज़रूर कीजिए और आप Pitra Paksha के अमावस्या के दिन करें तो अति उत्तम है और उस तिथि के दिन भी करें जिस दिन आप अपने पितरों का श्राद्ध करते हैं। यह नियम आप अपने जीवन में आजीवन के लिए बना लीजिए। हर साल आप Pitra Paksha में यह काम ज़रूर करें। अगर मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ अगर आज आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं आप सबसे इजाज़त चाहती हूँ। जय सिया राम।